आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services। मैं आपको इतने दिन से इतिहास पढ़ा रहा हूँ और इतिहास का मध्यकालीन भारत ऑलमोस्ट कवर होने वाला है, दो तीन टॉपिक बचे हैं बस। इन सब के बीच में मैं एक चीज़ जो खुद को भी सिखा रहा हूँ और मैं आपको भी यही सिखाना चाहता हूँ कि एक बात हम इतिहास से ज़रूर सीखें। मैंने जितनी भी डायनेस्टी, जितने भी वंश आज तक पढ़ाए, तो इतिहास कहता है कि किसी भी वंश के संस्थापक का नाम ज़रूर याद रखो। इतिहास कभी ये नहीं कहता कि उसके बाद कौन आया कौन गया। इतिहास कभी भी गधों को याद नहीं करता। इतिहास हमेशा किसको याद करता है? जो या तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम किए हों या जिस किसी ने शुरुआत की हो। पहला कौन आया, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था, खिलजी वंश का संस्थापक कौन था, ये हमें ज़रूर एग्जाम में पूछा जाता है। ये हमेशा से पूरी दुनिया का यही रीत रहा है। कभी आपने ये गौर किया कि ओलंपिक में माइकल फेल्प्स का नाम सभी जानते हैं, लेकिन सेकंड कौन आया ये कोई नहीं जानना चाहता, किसी को कोई फ़र्क नहीं। उसैन बोल्ट कौन था ये सभी जानना चाहते हैं, लेकिन उससे पॉइंट वन सेकंड की दूरी पे जो सेकंड आया ये कोई नहीं जानना चाहता। नील आर्मस, नील आर्मस्ट्रॉन्ग चंद्रमा पे गए ये सब जानते हैं, लेकिन कोई ये नहीं जानना चाहता। एग्जाम में ये अक्सर नहीं पूछता है कि सेकंड कौन आया। इससे एक बात साबित होती है कि अब दुनिया में कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी करिए, हमेशा फर्स्ट आने की कोशिश करिए, क्योंकि दूसरे रैंक को, तीसरे रैंक को, दो सौवें रैंक को कभी कोई नहीं पूछता। पूछ सिर्फ, इज्जत सिर्फ किसकी होती है? फर्स्ट रैंक की होती है। इस बात को दिमाग में बिठाल के ही किसी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी करिएगा। आपको कोई चीज़ें ख़राब लग सकती हैं कि ऐसा कभी पॉसिबल, आप अपने हिसाब से पूरी कोशिश करके तो देखिए। ऐसा नहीं है कि जो टॉपर या जो फर्स्ट रैंक है वो कोई अलग से आया है, लेकिन इतिहास हमेशा से उसी को याद करेगा जो कौन आएगा, फर्स्ट आएगा। यूपीएससी में फर्स्ट रैंक जिसको किसकी आई, टीना डाबी की आई कि किसकी आई, ये सबको याद है, लेकिन सेकंड रैंक किसकी आई ये किसी को याद नहीं रहता। इसलिए कोशिश हमेशा क्या करनी चाहिए, फर्स्ट आने की ही करनी चाहिए। सेकंड की, थर्ड की, फोर्थ की कोई अहमियत नहीं। अहमियत किसकी है? फर्स्ट आने की। सच यही है। बाकी का देखिए मेहनत करना होना, selection is a different part, लेकिन इतिहास हमेशा किसको याद करेगा? फर्स्ट को। ये मैंने इतिहास से सीखा और आपको भी इस चीज़ से ज़रूर सीखना चाहिए। Thank you so much. बाकी का देखिए हर चीज़ अलग-अलग है, चलो सक्सेस होना ये हो गया वो हो गया, लेकिन हिस्ट्री हमेशा किसको याद रखेगी, या आज का वर्तमान या भविष्य सिर्फ किसको याद रखेगा? जो कुछ अलग करेगा, किसने शुरुआत की। Thank you so much.